क्या आप Airtel की सिम यूज़ कर रहे हैं और अपने फ़ोन में आप 5G की सर्विस को इनेबल करना चाहते हैं, या फिर यूँ कहें आप अपने फ़ोन में 5G को ऑन करना चाहते हैं तो कैसे आप इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे देख पा रहे होंगे, जो मैं आपको स्टेप बताऊंगा सिंपली आपको उसको फॉलो करना है और सिंपली आप अपने फ़ोन में 5G service को इनेबल कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल नेटवर्क्स में जाना है। मोबाइल नेटवर्क्स में जाने के बाद आपकी जो भी सिम है आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ पे हमारी जो दूसरी नंबर की सिम है वो हमारी यहाँ पर Airtel की सिम है, तो यहाँ पर हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। और जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, तो यहाँ पर आपको प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पे जाना है और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि अभी जो आपकी सर्विस है वो टू जी या थ्री जी में लगी होगी। तो अगर आपको 5G enable करना है तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे इसको पहले वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे पहले ऑप्शंस पे क्लिक करोगे सो यहाँ पर आपके फ़ोन में 5G की प्रेफरेंस लग जाएगी। नेटवर्क टाइप जैसे ही आपके यहाँ आएगा तो वैसे 5G की यहाँ पे स्पीड आपको मिलने लगेगी। तो इस तरीके से अपने फ़ोन में लगा सकते हो यहाँ पर 5G। और यहाँ पे हम आपको डेटा यहाँ पे ऑन करके भी दिखा देते हैं कि अगर आप इसको ऑन करते हो तो क्या आप सच में आपकी इसकी फ़ोन की स्पीड बढ़ जाती है कि नहीं। सो देखिए यहाँ पर मैं आपकी बात करूँ अगर Airtel की, तो Airtel में जो हमारे यहाँ नेटवर्क स्पीड आती है वो काफ़ी अच्छी आती है। और जैसे यहाँ पर हम नेटवर्क टाइप में जाकर अपने फ़ोन में प्रीफर्ड यहाँ पे 5G लगा देते हैं, सो यहाँ पर जो है हमारे यहाँ स्पीड काफ़ी और अच्छी चलने लगती है। और जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये एक वीडियो हमने प्ले किया हुआ है और ये वीडियो जैसे है अभी ये नॉर्मल मोड में चल रही है और यहाँ पर अभी हम आपको फुल एच डी में लगा के दिखा रहे हैं। फुल एच डी का मतलब यहाँ पे टेन एट्टी पी पे यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे। जैसे आप देख सकते हो हमने सेटिंग्स यहाँ पे अलाउ किया है। और जैसे आप देख पा रहे हो कि यहाँ जैसे हमने इसको लगाया है उसके बाद जैसे आप देख पा रहे होगे स्पीड काफ़ी अच्छी आ रही है। सो कहने का मतलब है अगर आपके एरिया में भी 5G launch हो चुका है, जैसे आपने पता होगा कि इंडिया में एयर धीरे धीरे 5G upgrade हो रहा है। सो इस तरीके से आप भी अपने यहाँ अगर आपके यहाँ 5G launch हो चुका है तो आप अपने Airtel की सिम को 5G की जो सर्विस है उसको इनेबल कर सकते हो इस तरीके से।
और
यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप देखते रहें स्टडी एंड tech.